Hello, welcome back to my YouTube channel paper hacker. अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 42 हो जाएगा, ठीक है। इससे पहले हमने 41 तक एक एक करके डिस्कस कर लिया, जो कि आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। क्या है आपके, क्या हो गया, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। बीएससी आपका सेकेंड सेमेस्टर हो जाएगा और हम यहाँ पर बात कर रहे हैं केमिस्ट्री की। तो इसमें जानेंगे क्वेश्चन नंबर 42 आपसे क्या पूछ रहा है, ठीक है, और कितना इसमें जो है आपको लिखना है। कह रहा है यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड क्रिया, ठीक है, क्या यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड क्रिया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड क्रिया या इसको क्या कहते हैं, रेजिन, ठीक है, क्या रेजिन पर क्या करना है, एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। urea फार्मल्डिहाइड रेजिन या यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड क्रिया पर संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखनी है, ठीक है। Short note on urea formaldehyde reaction, इसी को क्या कहते हैं, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कि जो आपका यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन है वो किस तरह से बनता है, ठीक है, और इसका एक आध यूज दे रखा होगा तो हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए उत्तर की बात करते हैं यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन की। कह रहा है एसिड अथवा बेसिक उत्प्रेरक की उपस्थिति में, ठीक है, जो आपका कैटलिस्ट होगा, उत्प्रेरक होगा, वो कैसा होगा, एसिडिक हो सकता है आपका और बेसिक हो सकता है, ठीक है। उत्प्रेरक की उपस्थिति में फॉर्मेल्डिहाइड यूरिया के साथ में, किसके साथ में, यूरिया के साथ में संघनन क्रिया करके त्रिविमित त्रिविमिक बहुलक यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन बनाता है। क्या बनाता है आपका, थ्री डायमेंशनल, ठीक है, त्रिविमीय, ठीक है। क्या करता है, उत्प्रेरक आपका कैसा होगा, एसिड हो सकता है या आपका बेस हो सकता है, ठीक है। इसकी उपस्थिति में क्या होगा, फॉर्मेल्डिहाइड किसके साथ में, यूरिया के साथ संघनन क्रिया करके, ठीक है, कैसा, त्रिविमीय या थ्री डायमेंशनल बहुलक यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। इस अभिक्रिया में पहले मोनोमेथिल यूरिया बनता है। सबसे पहले क्या बनेगा आपका, मोनोमेथिल यूरिया, ठीक है, यानी कि इसमें एक मेथिल ग्रुप जो है लगा रहा होगा यूरिया के साथ में, इसके बाद डाईमेथिल यूरिया बनता है, ठीक है। पहले मोनोमेथिल यूरिया बनेगा, उसके बाद डाईमेथिल यूरिया का फॉर्मेशन होगा, ठीक है, इस अभिक्रिया में। चलिए बात करते हैं, ये आगे आपका, चलिए ये है आपका यूरिया, क्या है, N H two C O N H two, इसको कहते हैं यूरिया। क्या है यूरिया, इसका क्या बनाना है आपको, रेजिन बनाना है, ठीक है। क्या करना है आपका, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन जो है इसके बनाना है, ठीक है। चलिए तो यूरिया आ गया। इसके बाद यूरिया को सबसे पहले क्या बनाते हैं, सबसे पहले मोनोमेथिल यूरिया बनाता है, ठीक है, सबसे पहले मोनोमेथिल यूरिया बनता है। तो कैसे बनेगा अभी, एच सी एच ओ, ठीक है, क्या है आपका, फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है, क्या है आपका, फॉर्मेल्डिहाइड, HCHO आपका क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है। ये क्या करेगा, यूरिया के साथ में रिएक्शन करेगा और इस वाले नाइट्रोजन पे क्या करेगा, CH2OH के रूप में अटैच हो जाएगा, ठीक है। किसकी तरह, CH2OH की फॉर्म में जो है आपका अटैच हो जाएगा इस वाले नाइट्रोजन से, ठीक है। और ये बन जाएगा आपका मोनोमेथिल यूरिया, ठीक है। अब ये क्या बन गया आपका, मोनोमेथिल यूरिया बन गया आपका, ठीक है, ये वाला। अब क्या करना है इसको, अब क्या करते हैं, कह रहा है इसके बाद डाईमेथिल यूरिया बनाते हैं, ठीक है। मोनोमेथिल यूरिया बन गया। अब दोबारा से इसकी रिएक्शन कर देंगे HCHO के साथ में, ठीक है। ये भी क्या है आपका, फॉर्मेल्डिहाइड है, ठीक है। क्या है, फॉर्मेल्डिहाइड। तो ये क्या बन जाएगा, पहले हमने पहले नाइट्रोजन पे लग गया आपका CH2OH, अब क्या करेगा आपका सेकंड वाले नाइट्रोजन पे आपका CH2OH लग जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर लग गया CH2OH। अब क्या बन गया आपका डाईमेथिल यूरिया, ठीक है। तो पहले क्या बना आपका, यूरिया की रिएक्शन किसके साथ में की थी, किसी फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में, ठीक है। उत्प्रेरक कैसा होगा आपका, एसिड और बेसिक हो सकता है। तो पहले क्या बनेगा आपका मोनोमेथिल यूरिया, ठीक है, जिसमें एक आपका CH2O group लग जाएगा। दूसरी बार हम क्या करेंगे, उसको डाईमेथिल यूरिया बना देंगे, ठीक है, जिसमें आपका दूसरे नाइट्रोजन पर भी आपका एक CH2OH group जो है लग जाएगा। अब क्या कह रहा है, ये दोनों व्युत्पन्न परस्पर क्रिया करके, अब ये जो आपके बने हैं मोनोमेथिल और डाईमेथिल यूरिया बने हैं, कह रहा है दोनों व्युत्पन्न परस्पर क्रिया करके, अब ये दोनों आपस में क्रिया करेंगे और लंबी श्रृंखला वाला बहुलक बना लेंगे, ठीक है। दोनों आपस में क्रिया करके लंबी श्रृंखला वाला बहुलक बनाते हैं, जिसे urea-formaldehyde रेजिन कहते हैं, जो कुछ इस तरह से है, ठीक है। क्या कहते हैं, urea-formaldehyide रेजिन कहते हैं, जो आपका कुछ इस तरह से है, ठीक है। कौन कौन से आपका, एक था आपका मोनो और एक कौन सा था आपका डाई, ठीक है। मोनो और डाई, ये दोनों क्या करते हैं, आपस में रिएक्शन कर लेते हैं और क्या बना लेते हैं, urea-formaldehyde रेजिन का फॉर्मेशन कर देते हैं, ठीक है। तो ये दोनों क्या करेंगे, दोनों व्युत्पन्न परस्पर क्रिया कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्या है आपका NH2CH2OH, ठीक है, NH2CH2OH और NH2CH2OH, ठीक। इधर अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है, नाइट्रोजन है, ठीक है। क्या है आपका, नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन नहीं है। NH ये हो गया आपका NHCH2OH और ये भी आपका क्या है, N, nitrogen है, ठीक है। क्या है, N, ठीक है। तो NH और CH2OH, ठीक है। तो ये दोनों क्या है आपके, डाईमेथिल है, ठीक है। क्या है आपके, ये भी आपका डाईमेथिल यूरिया है, डाईमेथिल यूरिया, और ये भी आपका क्या है, DMU, ठीक है, डाईमेथिल यूरिया। अब ये दोनों क्या करेंगे, जो मान लो ये आपका फर्स्ट है और ये आपका कौन सा है, सेकंड, ठीक है। तो पहले वाले का जो CH2OH होगा उसका OH और दूसरे वाले दूसरे वाले डाइमेथिल यूरिया के नाइट्रोजन का हाइड्रोजन, तो ये दोनों क्या बना लेंगे, एच टू ओ, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ से एच टू जो है बाहर हो जाएगा। इसी तरह से सेकंड नाइट्रोजन पर जो C H two O H, C H two O H लगे हुए हैं दोनों जगह, तो इसका एक का क्या होगा सी ओ एच और दूसरे वाले नाइट्रोजन का क्या होगा एक हाइड्रोजन, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपका क्या हो जाएगा, जल का जो है फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से एक मॉलिक्यूल जुड़ने पे आपका टू एच टू ओ जो है बाहर निकल जाएगा, ठीक है। कितना, टू एच टू ओ molecule बाहर निकल जाएगा। अब क्या होगा, ये जो आपका फर्स्ट नाइट्रोजन से लगा हुआ सी एच टू है, ये सीधे नाइट्रोजन से लग जाएगा। इसी तरह से सेकंड नाइट्रोजन से सी एच टू लगा था, ये भी आपका दूसरे वाले डी एम यू के नाइट्रोजन से लग जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से आपको प्राप्त होगा, ठीक है, ये आपको मिलेगा, ठीक। ये फर्स्ट नाइट्रोजन है, इसका सी एच टू यहाँ जाके इस नाइट्रोजन से लग गया, ठीक है। इस तरह से ये सेकंड वाला नाइट्रोजन है, इसका सी एच टू इस नाइट्रोजन से जाके लग गया, ठीक है। अब आगे भी क्या होगा, प्लस आगे भी इसी तरह से अपना चलता रहेगा। ये हाइड्रोजन है, किससे लगा है, नाइट्रोजन से, ठीक है। हाइड्रोजन किससे लगा है, नाइट्रोजन से, और नाइट्रोजन पे सी ओ और क्या है आपका दोबारा नाइट्रोजन, इससे भी एक हाइड्रोजन लगा है। बाकी क्या है आपका सी एच टू ओ एच लगा रहेगा, यहाँ भी आपका सी एच टू ओ एच जो है लगा रहेगा, ठीक है। अब दोबारा से ये यहाँ से जल निकल जाएगा एक, और एक बार आपका यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। तो इसी तरह से एक और लंबी श्रृंखला जो है बनती चली जाएगी। इसी को क्या कहते हैं हम, urea फार्मल्डिहाइड रेजिन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो बस इतना सा था urea फार्मल्डिहाइड रेजिन के बारे में, ठीक है। क्या था, urea फार्मल्डिहाइड रेजिन, बस आपका इतना ही है, देख लो, ठीक। तो यहाँ पर यूरिया फार्मल्डिहाइड, ठीक है, जो कि आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, खत्म हो जाता है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video. और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।